नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आपने जितने भी प्रकार के battery देखे होंगे, सबके सब battery में केवल दो terminal होते हैं, एक तो Positive terminal, दूसरा Negative terminal. लेकिन दोस्तों, आप जो मोबाइल यूज़ करते हैं उसका जो battery होता है उसमें तीन terminal या फिर चार terminal होता है। क्या आपने कभी सोचे हैं कि आखिर क्यों हमारे मोबाइल के battery में तीन terminal या फिर चार terminal होता है? चलिए दोस्तों, आज के इस Video के द्वारा मैं आपको बताऊंगा कि आखिर क्यों हमारे मोबाइल का battery जो है उसमें तीन terminal या फिर चार terminal होता है। दोस्तों, इसके बारे में आपको बताने से पहले मैं आपको एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूं। दोस्तों, मैंने एक नया electrical चैनल बनाया हूं जिसका नाम Electrical Wiring School है। दोस्तों, इस चैनल में आपको electrical और electronics से related video मिल जाएंगे। दोस्तों, इस चैनल को भी आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इस चैनल का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पे क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, इस दुनिया में जितने भी प्रकार के battery होते हैं, सबके सब battery में केवल दो ही terminal होते हैं, एक तो Positive terminal और दूसरा होता है Negative terminal. अब यदि किसी battery में यदि तीन terminal या फिर चार terminal दिया गया है तो उसमें कुछ ना कुछ एडिशनल फंक्शन दिया गया होगा। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे हमारे पास मोबाइल का battery है जिसके अंदर तीन terminal है। अब यहाँ पे मैंने आपको बता दिया कि ये वाला terminal हमारा Positive terminal है और लास्ट वाला terminal हमारा Negative terminal है। अब यहाँ पे जो बीच वाला terminal है वो किस लिए है, तो देखिए दोस्तों, ये जो बीच वाली terminal होती है वो हमारा BSI terminal होती है। BSI का फुल फॉर्म होता है दोस्तों battery सिस्टम इंडिकेटर, यानी कि ये जो हमारा बीच का terminal है ये हमें इंफॉर्मेशन देता है battery के बारे में कि हमारा जो battery है वो कितना परसेंट चार्ज है, battery हमारा डिस्चार्ज है या फिर फुल चार्ज है, या फिर उसके बीच में जो परसेंटेज है जैसे कि चालीस परसेंट, पचास परसेंट, जो भी परसेंटेज आपको दिखाया जाता है वो इसी terminal के वजह से दिखाया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो जो हमारा तीसरा terminal होता है वो हमारा BSI terminal होती है जिसका full form battery system indicator होती है। दोस्तों, यदि आपके मोबाइल में यदि किसी प्रकार का इंडिकेशन नहीं आ रहा है कि आपका मोबाइल कितना परसेंट चार्ज है या फिर डिस्चार्ज है, लेकिन आपका मोबाइल बराबर काम कर रहा है, तो उस कंडीशन में आपको क्या करना होता है कि ये जो आपका battery होती है उसका जो बीच वाला terminal है उस पर कार्बन जम जाती है। ठीक है, तो उसको क्या करना है, इसको यदि आप साफ कर देते हो तो आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा, यानी कि आपका मोबाइल परसेंटेज को शो करने लगेगा। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं दोस्तों हम चार terminal वाले battery पे। तो जो हमारा मोबाइल का battery होता है यदि उसमें चार terminal दिया गया है तो उसमें भी दो terminal होते हैं battery के, यानी कि एक Positive terminal और दूसरा Negative terminal. ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे मैंने एक चीज़ आपको बताया था कि ये जो हमारा Positive और Negative terminal है उसके बीच में जो terminal होती है वो हमारा BSI terminal होती है। ठीक है, BSI के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया हूँ कि BSI क्या होती है और क्यों इस्तेमाल किया जाता है। अब ये जो लास्ट terminal होती है ये होती है B temp terminal. B temp का फुल फॉर्म होता है दोस्तों battery टेम्परेचर। ठीक है दोस्तों।
यहाँ पे इसके नाम से ही हमें ये पता चल जा रहा है कि ये जो terminal है वो battery का जो टेम्परेचर है उसको सेंस करने के लिए बनाया गया है। दोस्तों, ये जो हमारा battery होती है उसके अंदर टेम्परेचर कैसे सेंस करता है, ये भी एक क्वेश्चन बनता है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि किस प्रकार से ये जो हमारा battery है उसका टेम्परेचर को सेंस करता है। ठीक है, तो जो हमारा battery होती है दोस्तों उसके अंदर में एक थर्मिस्टर लगा होता है। तो ये हमारा थर्मिस्टर है। अब जो थर्मिस्टर होता है कैसे वर्क करता है दोस्तों समझ लीजिए। आपने तो एक चीज़ सुने होंगे जिसका नाम एलडीआर है। दोस्तों, जो हमारा एलडीआर होता है यदि उसके ऊपर लाइट पड़ती है तो उसका रेजिस्टेंस कम हो जाता है और रेजिस्टेंस कम होने पे क्या होगा, करंट फ्लो होने लगती है। ठीक है दोस्तों, ये जो थर्मिस्टर होता है वो सेम टू सेम एलडीआर के जैसे काम करता है। कैसे काम करता है दोस्तों समझ लीजिए। यहाँ पे आपको एक एनिमेशन दिखाया हूँ जिसमें एक हमारा थर्मिस्टर है और जिसको हम एक हेयर ड्रायर के द्वारा गर्म कर रहे हैं। जब हम इस थर्मिस्टर को गर्म करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि पावर सप्लाई आगे फ्लो होने लग रहा है और जब हम थर्मिस्टर को हीट नहीं कर रहे हैं तो पावर सप्लाई आगे फ्लो नहीं हो पा रहा। इसका मतलब ये है कि जब थर्मिस्टर गर्म होता है यानी कि टेम्परेचर को सेंस करता है तो उसका जो इंटरनल रेजिस्टेंस होती है वो कम हो जाता है, जिसके कारण से जो सिग्नल या फिर पावर सप्लाई है वो आगे फ्लो हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो ये जो हमारा थर्मिस्टर होता है उसको हम battery के अंदर रखते हैं। तो जैसे ही हमारे मोबाइल के battery का टेम्परेचर बढ़ता है तो ये जो थर्मिस्टर होती है उसका रेजिस्टेंस कम हो जाता है। अब वो क्या करता है कि सिग्नल को आगे फ्लो होने देता है। अब ये जो सिग्नल होती है वो हमारे मोबाइल का सिस्टम जो है उसको सेंस करता है और मोबाइल को रिबूट कर देता है या फिर हमें एक इंडिकेशन दे देता है, यानी कि एक नोटिफिकेशन देता है जिसमें हमें बताया जाता है कि मोबाइल का टेम्परेचर ओवर हीट हो गया है। तो यहाँ पे आपको ये मालूम चल गया होगा दोस्तों कि मोबाइल का जो battery होती है उसमें तीन terminal क्यों होते हैं और चार terminal क्यों होते हैं। दोस्तों, जब मैं अपने फ्रेंड के साथ इसी टॉपिक पे बात कर रहा था कि मोबाइल का जो battery होती है उसमें तीन terminal और चार terminal होते हैं, तो उसने मुझे ये बताया था कि उसने एक battery देखा था जिसमें पाँच terminal होते हैं। दोस्तों, मुझे उसके बाद पे विश्वास नहीं हुआ कि मोबाइल के battery में पाँच terminal भी होते हैं। तो दोस्तों, मैं आज आपके जरिए जानना चाहता हूं कि क्या मोबाइल के battery में पाँच terminal भी होते हैं, तो प्लीज़ आप कमेंट करके मुझे बताइएगा। दोस्तों, आपको बताना है कि आपके मोबाइल का battery जो है उसमें कितने terminal हैं, तीन terminal है, चार terminal है या फिर पाँच terminal है। और यदि आपका मोबाइल का battery को खोल के आप चेक नहीं कर सकते हैं तो आप ये भी कमेंट कर दीजिए कि आप मोबाइल के battery को खोल के चेक नहीं कर सकते। प्लीज़ दोस्तों कमेंट करके मुझे बताइएगा, मैं जानना चाहता हूँ कि क्या रैली में पाँच terminal होते हैं कि नहीं होते हैं। ठीक है दोस्तों, दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों, यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो पर लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।